प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। मैं आशा और उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, निरंतर अपनी तैयारी के अंदर व्यस्त होंगे। आज का पहला क्वेश्चन जो नदियों से संबंधित आज महत्वपूर्ण क्वेश्चनों पर डिस्कशन करेंगे। पहला क्वेश्चन, राजस्थान में नदी प्रवाह कितने रूप में पाया जाता है? तो राजस्थान में तीन प्रकार के नदी प्रारूप पाया जाता है। एक मुख्य रूप से अरब सागरीय अपवाह तंत्र, अरब सागरीय अपवाह तंत्र, एक आंतरिक अपवाह तंत्र और एक बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र। अरब सागरीय अपवाह तंत्र राजस्थान के अंदर सत्रह प्रतिशत पाया जाता है, आंतरिक अपवाह तंत्र राजस्थान में साठ प्रतिशत पाया जाता है और बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र राजस्थान में तेईस प्रतिशत पाया जाता है। तो राजस्थान में तीन प्रकार के अपवाह तंत्र पाए जाते हैं, एक अरब सागरीय अपवाह तंत्र जो कि सत्रह प्रतिशत, एक आंतरिक अपवाह तंत्र जो कि साठ प्रतिशत, एक बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र जो कि तेईस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, राजस्थान की निम्न नदियों में से अरब सागर में गिरने वाली नदियां हैं, यानी कि अरब सागर में कौन कौन सी नदियां गिरती हैं? तो अरब सागर में माही गिरती है, साबरमती गिरती है और लूणी गिरती है। अरब सागर के अंदर बात करेंगे लूणी, दूसरा पश्चिमी बनास, पश्चिमी बनास, तीसरी साबरमती, साबरमती और चौथी माही नदी। ये मुख्य रूप से अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भाग है। तो इसका राइट आंसर हुआ तीन नंबर का, सॉरी चार नंबर का, एक तीन और चार। तो चंबल ये बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र का भाग है। चंबल है, चंबल के अलावा बनास है, इसके अलावा बेड़च है, इसके अलावा गंभीरी नदी, ये मुख्य रूप से बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र का भाग माना जाता है। अगला क्वेश्चन, कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? चंबल नदी बंगाल खाड़ी में जाती है, बनास बंगाल की खाड़ी में जाती है, लूणी अरब सागर में जाती है और गंभीरी बंगाल की खाड़ी में जाती है। इसका राइट आंसर हुआ तीन नंबर का। देखो लूणी नदी का उद्गम नागपाड़ अजमेर से होता है और उसके बाद में इसका संगम होता है वह कच्छ का रण गुजरात में, कच्छ का रण गुजरात में इसका संगम हो जाता है, यानी कि अरब सागर के अंदर मिल जाती है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी राजस्थान की नदी बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र का भाग नहीं है? यानी कि बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र का भाग नहीं है। चंबल नदी तो है, माही नदी ये नहीं है, इसका राइट आंसर हुआ दो नंबर का। बनास है, खारी नदी, देखो खारी नदी तीन है, एक खारी नदी जो कि शेरगांव सिरोही से उद्गम होती है, जो कि एक लूणी का यानी लूणी की सहायक नदी है। एक बिजराल की पहाड़ियाँ राजसमंद से उद्गम होती है, जो कि बनास की सहायक नदी है। और एक खारी नदी जो कि आंतरिक अपवाह तंत्र की है, जिसका उद्गम नागौर से होता है, वह सांभर झील के अंदर गिरती है, वह खारी नदी आंतरिक अपवाह तंत्र की है। तो ये बंगाल की खाड़ी का भाग है जो कि बिजराल की पहाड़ी से उद्गम होता है। तो इसका राइट आंसर हुआ दो नंबर का। अगला क्वेश्चन, अंतःप्रवाही नदी है, पश्चिमी बनास अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भाग है। कांतली नदी एक आंतरिक अपवाह तंत्र की भाग है, आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। कांतली नदी खंडेला की पहाड़ियां सीकर से उद्गम होती है और ये राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। और इस कांतली नदी के तट पर दो सभ्यता विकसित हुई, एक तो गणेश्वर सभ्यता जो कि नीम के थाने सीकर के अंदर है, एक सुनारी सभ्यता जो कि एक लोहे युगीन सभ्यता है, वो भी कांतली नदी के तट पर विकसित हुई थी। और एक सोनपुरा सभ्यता वो भी इस कांतली नदी के तट पर विकसित हुई थी। तो कांतली नदी हो गई। और इसके अलावा जो आंतरिक अपवाह तंत्र की नदियां हैं उसके अंदर एक घग्गर नदी आती है, एक घग्गर नदी आती है। इसके अलावा एक साबी नदी आती है जो कि सेवर की पहाड़ियाँ जयपुर से उद्गम होती है। एक मुख्य रूप से काकनी नदी आती है, काकनी नदी जो कि जैसलमेर के अंदर है, जो भुज झील में गिरती है। और एक मुख्य रूप से रूपारेल नदी जो कि उदयनाथ की पहाड़ियाँ अलवर से उद्गम होती है और उसके बाद में वह मोती झील में गिरती है और वह उसके बाद में अलवर व भरतपुर के अंदर अपवाह तंत्र है उसका, वो एक आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। इसके अलावा एक रूपनगढ़ नदी है, रूपनगढ़ नदी जो कि अजमेर से उद्गम होती है उसके बाद में सांभर में जाती है। एक खारी नदी जो कि नागौर से उद्गम होती है जो कि आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है जो कि सांभर झील में गिरती है। एक खंडेला यानी कि एक सीकर से उद्गम होती है खंडेला नदी जो कि मुख्य रूप से सांभर में गिरती है। एक मेंथा नदी जो कि मनोहरपुरा की पहाड़ियाँ जयपुर से उद्गम होती है वह सांभर झील में गिरती है। ये भी एक आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। तो आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी में कांतली नदी, घग्गर नदी, साबी नदी, काकनी नदी, रूपारेल नदी, रूपनगढ़ नदी, खारी नदी, खंडेला नदी और मेंथा नदी, ये आंतरिक अपवाह तंत्र की नदियां मानी जाती हैं राजस्थान के अंदर। अगला क्वेश्चन, निम्न नदियों में से कौन सी अंतःप्रवाही नदी नहीं है? अंतःप्रवाही नदी नहीं है। लिंक नदी है, मेंथा, मेंथा कह दो या मेड़ा कह दो या मेंथा नदी है जो कि सांभर झील में गिरती है। वाकल नदी जो कि साबरमती की सहायक नदी, किसकी है? साबरमती की सहायक नदी है जो कि अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भाग है। एक खंडेला जो नदी है वह मुख्य रूप से सीकर से और ये सांभर झील में गिरती है, ये भी एक आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। तो इसका राइट आंसर हुआ तीन नंबर का, क्योंकि वाकल यानी कि वाकल है, सही है, हथमती है, ये मुख्य रूप से साबरमती की सहायक नदी मानी जाती है। अगला क्वेश्चन, कौन सी नदी राजस्थान के आंतरिक अपवाह तंत्र से संबंधित नहीं है? यानी कि आंतरिक अपवाह तंत्र से संबंधित कौन सी नदी नहीं है? कांतली नदी एक आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है जो कि खंडेला के पहाड़ी शिखर से निकलती है। काकनी नदी या काकनी के दो, काकनी के दो या मसूदी नदी के दो, ये जैसलमेर के अंदर है, एक आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। मेंथा नदी जो कि मनोहरपुरा की पहाड़ियाँ जयपुर से उद्गम होती है और सांबर झील में गिरती है और सांबर झील में सर्वाधिक गाद या लवणता लाने वाली नदी मेंथा नदी है और ये मुख्य रूप से आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। और डाई नदी ये आंतरिक अपवाह तंत्र का नहीं है क्योंकि डाई नदी अजमेर से उद्गम होता है और ये डाई नदी बनास की सहायक नदी, किसकी सहायक नदी है? बनास की सहायक नदी। और बनास मुख्यतः बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र का भाग माना जाता है। और ये डाई नदी यानी कि डाई, खारी और बनास एक त्रिवेणी संगम बनाते हैं और वह राजमहल टोंक के अंदर एक त्रिवेणी संगम बनाते हैं। इसका राइट आंसर हुआ चार नंबर का। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी आंतरिक अफवाह नदी है, यानी कि आंतरिक अपवाह तंत्र की कौन सी नदी है? देखो मीठड़ी नदी लूणी की सहायक नदी है। जब लूणी की सहायक नदी तो लूणी एक अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भाग है। और साबी नदी एक आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है जो कि सेवर की पहाड़ियाँ जयपुर से उद्गम होती है, सेवर की पहाड़ियाँ जयपुर से उद्गम होती है और ये हरियाणा में जाकर विलीन हो जाती है। हरियाणा के मैदानों के अंदर जाकर गुड़गांव के आसपास यहाँ ये विलीन हो जाती है। कौन सी? ये साबी नदी। और एक है सागी नदी। यदि सागी नदी पूछे तो सागी नदी लूणी की सहायक नदी है, जो कि ये सागी नदी किसकी सहायक नदी है? लूणी की। और साबी नदी किसकी है? सेवर की पहाड़ियाँ जयपुर से उद्गम होती है, हरियाणा के मैदान के अंदर ये विलुप्त हो जाती है और ये राजस्थान में आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। और मानसी नदी एक बंगाल की खाड़ी की अपवाह तंत्र का भाग है और सुगड़ी नदी जो कि लूणी की सहायक नदी है और ये मुख्य रूप से अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भाग है। तो इसका राइट आंसर हुआ दो नगर, दो नंबर का आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। अगला क्वेश्चन, चंबल की सहायक नदी है। चंबल की सहायक नदी कौन कौन सी है? तो चंबल जवाई किसकी है? जवाई लूणी की है। माई तो खुद नदी है। इसके अलावा काली सिंध नदी चंबल की सहायक नदी है। काली सिंध नदी चंबल की सहायक नदी है। काली, इसके अलावा परवन नदी के दो चंबल की सहायक नदी है। इसके अलावा ब्राह्मणी नदी के दो, इसके अलावा पार्वती नदी के दो, ये मुख्य रूप से। इसके अलावा मेज नदी के दो, ये चंबल की सहायक नदी। और जाखम नदी जो कि सोम माई जाखम त्रिवेणी संगम बेणेश्वर धाम नवा टापरा नामक स्थान डूंगरपुर, जहाँ माघ की पूर्णिमा का मेला पड़ता है। और ये जाखम बांध जो कि प्रतापगढ़ के अंदर है और ये जाखम नदी जो मुख्य रूप से माई की सहायक नदी मानी जाती है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी राजस्थान की एक अंतःप्रवाही प्रणाली के अंतर्गत नहीं है, यानी कि आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी कौन सी नहीं है? जाखम नदी ही आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी नहीं है, क्योंकि जाखम नदी ये सीता माता अभ्यारण्य प्रतापगढ़ से उद्गम होता है और ये माही नदी के अंदर मिल जाती है और माही नदी के अंदर मिलती है बेणेश्वर धाम। कहाँ मिलती है? बेणेश्वर धाम नवा टापरा नामक स्थान डूंगरपुर के अंदर मिलती है। त्रिवेणी संगम बनाता है, वहां पर मिल जाती है। और कांतली नदी खंडेला की पहाड़ियाँ शिखर से उद्गम होता है और ये आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। और काकनी नदी जैसलमेर के अंदर चलती है और ये आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। और घग्गर नदी शिवालिक की पहाड़ियाँ हिमाचल प्रदेश से उद्गम होता है और ये राजस्थान के अंदर टिब्बी तहसील तिलवाड़ा गांव हनुमानगढ़ से प्रवेश करती हैं। और घग्गर नदी का अपवाह तंत्र जिसे हम नाली के नाम से जाना जाते हैं, और जब घग्गर नदी के अंदर उफान आता है या इसके अंदर बाढ़ आती है तो इसका पानी फोर्ट अब्बास जैसलमेर तक भी, सॉरी फोर्ट अब्बास पाकिस्तान तक भी चला जाता है। और ये घग्गर नदी का अपवाह तंत्र जिसे नाली कहा जाता है और घग्गर नदी का अपवाह तंत्र राजस्थान के अंदर हनुमानगढ़ व गंगानगर जिलों के अंदर पाया मिलता है। अगला क्वेश्चन, अंतःप्रवाहित नदी नहीं है, अंतःप्रवाहित नदी नहीं है। साबी नदी एक अंतःप्रवाहित नदी, अभी हमने बात की, साबी नदी का उद्गम सेवर की पहाड़ियां जयपुर से उद्गम होता है और ये एक आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। कांतली नदी खंडेला की पहाड़ियां सीकर से होती है और ये राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी, राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है। काकनी नदी जैसलमेर में चलती है और ये मुख्य रूप से राजस्थान के अंदर अपवाह तंत्र की नदी है, आंतरिक अपवाह तंत्र की। और खारी नदी, तीन खारी नदियां हैं और ये मुख्य रूप से आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी नहीं है। तो इसका राइट आंसर हुआ चार नंबर का। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसका आंसर हुआ चार नंबर का। लेकिन एक आंतरिक अपवाह तंत्र की खारी नदी भी है जो कि सांभर झील के अंदर गिरती है, और एक खारी नदी जो कि बंगाल की, सॉरी बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी की के अपवाह तंत्र का भाग है, वो बिजराल की पहाड़ियाँ राजसमंद से उद्गम होती है, वो बनास की सहायक नदी है। और एक खारी नदी जो कि लूनी की सहायक नदी है जो कि अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भी भाग मानी जाती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी नदियां अरब सागरीय नदी तंत्र का भाग नहीं है? अरब सागरीय नदी तंत्र का भाग कौन सी नहीं है? बनास अरब सागरीय नदी अपवाह तंत्र का भाग नहीं है, इसका मतलब ये सही हो गया। साबरमती अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भाग है, इसका मतलब ये इसके अंदर नहीं आएगा। पश्चिमी बनास अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भाग है, इसका मतलब ये भी इसके अंतर्गत नहीं आएगा। काकनी नदी आंतरिक अपवाह तंत्र का भाग है, ये इसका मतलब सब अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भाग नहीं है, ये भी सही है। और माही नदी जो कि अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भाग है, तो इसमें पूछा कि अरब सागरीय अपवाह तंत्र का भाग नहीं है, अच्छा कौन से नहीं है? एक, एक नंबर और चार नंबर, तो इसका आंसर होगा राइट आंसर चार नंबर, इसका राइट आंसर होगा चार नंबर का, क्योंकि बनास नदी बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र का भाग है और काकनी नदी जो कि आंतरिक अपवाह तंत्र की नदी है जैसलमेर में चलती है, तो इसका राइट आंसर हुआ चार नंबर का। अगला क्वेश्चन, चंद्रभागा कोठारी नदी किस अपवाह तंत्र का भाग है? खंबात की खाड़ी का जी नहीं, आंतरिक अपवाह तंत्र का जी नहीं, कच्छ की खाड़ी का नहीं, ये बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र का भाग मानी जाती है चंद्रभागा व कोठारी नदी। कोठारी नदी का उद्गम होता है दिवेर की पहाड़ियाँ राजसमंद से, और इसके ऊपर मेजा बांध भीलवाड़ा के अंदर बना है और भीलवाड़ा के अंदर ये बनास नदी के अंदर विलीन हो जाती है और बनास नदी आकर जाकर रामेश्वर घाट सवाई माधोपुर के अंदर ये चंबल में मिल जाती है और चंबल आगे जाकर इटावा उत्तर प्रदेश के अंदर यमुना में मिल जाती है और यमुना आगे जाकर प्रयागराज उत्तर प्रदेश के अंदर ये मुख्य रूप से गंगा में मिल जाती है और गंगा आगे जाकर और ब्रह्मपुत्र दोनों मिल जाती हैं, उसे कहते हैं मेघना, और ये मेघना डेल्टा बनाती है और उसके बाद में डेल्टा बनाने के बाद में ये बंगाल की खाड़ी के अंदर अपना जल बहा देती हैं। तो ये हुआ कि कोठारी नदी किस अपवाह तंत्र का भाग है? तो बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र का भाग है। अगला क्वेश्चन, नदी जिसका जल बंगाल की खाड़ी में पहुंचता है वह है माही नदी अरब सागर में जाती है, यानी कि माही नदी व माही माही नदी व माही की सहायक नदियां सब अपना जल अरब सागर में बहाती हैं। सोम नदी जो कि माही की सहायक नदी अरब सागर अपवाह तंत्र, चंबल नदी जो कि मुख्यतः अपना जल कहाँ बहाती है? बंगाल की खाड़ी में, और साबरमती मुख्य रूप से अरब सागर में बहाती है। तो इसका आंसर हुआ तीन नंबर का। अगला क्वेश्चन, बिजराल की पहाड़ियों से निकलने वाली खारी नदी निम्न में से किस अपवाह तंत्र का भाग है? अब बिजराल की पहाड़ियों से निकलती है खारी नदी, और ये बिजराल की पहाड़ी यानी कि ये बनास नदी की सबसे लंबी सहायक नदी, बनास नदी की सबसे लंबी सहायक नदी खारी नदी है, जो कि बिजराल की पहाड़ियाँ राजसमंद से इसका उद्गम होता है और उसके बाद में ये एक बनास, बनास, डाई और खारी तीनों राजमहल टोंक, राजमहल टोंक के अंदर एक त्रिवेणी संगम बनाते हैं और वहां से ये मिल जाती कहाँ पर? बनास के अंदर। तो इसका आंसर हुआ एक नंबर का। अगला क्वेश्चन, खारी नदी का उद्गम राजसमंद जिले के उत्तर में स्थित गांव की पहाड़ियों से होता है, तो ये बिजराल की पहाड़ियों से उद्गम होता है। अगला क्वेश्चन, खारी नामक नदी किस तंत्र का भाग है? देखो खारी नदी एक तो लूणी की सहायक नदी है, एक बनास की सहायक नदी है और एक खारी नदी आंतरिक अपवाह तंत्र का भी भाग मानी जाती है। यानी कि राजस्थान में तीन प्रकार के अपवाह तंत्र होते हैं, अरब सागर का आंतरिक अपवाह तंत्र और बंगाली खाड़ी का अपवाह तंत्र। तो ये तीनों की भाग मानी जाती है खारी नदी। एक लूणी की सहायक नदी है, एक बनास की सहायक नदी है, एक सांभर झील में गिरती है, वह नागौर से निकलती है, वो भी आंतरिक अपवाह तंत्र की है। अगला क्वेश्चन, जिस नदी का जल अरब सागर में प्रभावित नहीं है, खारी नदी अरब यानी कि अरब सागर में भी जाती है और सुकड़ी नदी का अरब सागर में जाता है क्योंकि ये लूणी की सहायक नदी है। लूणी की सहायक नदियों की बात करें तो लूणी की कौन कौन सी सहायक नदियाँ? देखो लूणी की सहायक नदी लीलड़ी है, लीलड़ी है, बांडी है, बांडी है, गुइया है, मीटड़ी है, मीटड़ी है, सुगड़ी है, सुगड़ी है, जवाई है, जवाई है, खारी है और शागी है, और शागी है। ये लूणी की सहायक नदियां। लीलड़ी, बांडी, गुइया, मीठड़ी, सुगड़ी, जवाई, खारी और शागी, ये लूणी की सहायक नदियां हैं। तो प्रश्न क्या पूछा है कि अरब सागरीय अपवाह तंत्र, तो इसका राइट आंसर होगा एक नंबर। साबरमती है, जवाई है, लूणी की सहायक नदियां। आसिंद, विजयनगर, हुरडा स्थानों के निकट कौन सी नदी है? कोठारी नदी दिवेर की पहाड़ियां से उद्गम होता है, जिसके ऊपर मेजा बांध भीलवाड़ा के अंदर स्थित है, जो कि बनास की सहायक नदी। और खारी नदी जो बिजराल जो बिजराल की पहाड़ियां राजसमंद से उद्गम होती है और इसी के तट पर आसिंद भीलवाड़ा स्थित है, विजयनगर और हुरडा नामक स्थान जो हुरडा सम्मेलन हुआ था वो इसी के तट पर हुआ था। तो ये इसका आंसर हुआ दो नंबर का। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा उत्पत्ति स्थान नदी सही सम्मिलित नहीं है? जानापाव की पहाड़ियां, मध्य प्रदेश, विंध्याचल पर्वतमाला, चंबल नदी का उद्गम होता है, जी हाँ सही होती। और चंबल नदी का जैसे ही उद्गम होते हैं उसके बाद में ये चौरासीगढ़ चित्तौड़गढ़ से ये प्रवेश करती हैं और उसके बाद में ये आगे जाती है। और इस चंबल नदी पर चार बांध बने हुए, उद्गम से शुरुआत होती है मध्य प्रदेश में गांधी सागर बांध बना, उसके बाद में राणा प्रताप सागर बांध बना, उसके बाद में जवाहर सागर बांध बना और उसके बाद में कोटा बैराज बांध बना हुआ है। नागपाड़ से लूणी नदी का उद्गम होता है, बिल्कुल सही है, अजमेर से होता है। गोगुंदा की पहाड़ी से बेड़च नदी का या आड़ नदी का उद्गम होता है और गोगुंदा की ऊंचाई कितनी, 840 मीटर, बिल्कुल सही है। बिजराल की पहाड़ियों से बनास नदी का उद्गम होता है, जी नहीं, बिजराल की पहाड़ियों से खारी नदी का उद्गम होता है, किसका? खारी नदी का। तो बनास नदी से उद्गम होता है खमनोर की पहाड़ियाँ, खमनोर की पहाड़ियों से किसका उद्गम होता है? तो बनास नदी का। अगला क्वेश्चन, पूर्व में जब घग्गर नदी बाढ़ के उफान में होती है तो कहाँ तक पहुंच जाती है? तो ये फोर्ट अब्बास पाकिस्तान तक चली जाती है। क्योंकि घग्गर नदी की हमने बात की कि शिवालय की पहाड़ियाँ हिमाचल प्रदेश से इसका उद्गम होता है और फिर राजस्थान के अंदर टिब्बी तहसील, हनुमानगढ़ जिला और तलवाड़ा गांव से ये प्रवेश करती हैं और इसका अपवाह तंत्र को हम नाली के नाम से जाना जाता है, इसके अपवाह तंत्र को हम नाली के नाम से जाना जाता है। और जब इसके अंदर उफान आता है तो इसका पानी फोर्ट अब्बास पाकिस्तान तक चला जाता है। ये हमने बात कर चुके। अगला क्वेश्चन, अच्छा घग्गर नदी के उपनाम कौन कौन से? मर्थ नदी या सोता नदी, सोता नदी या नट नदी या मर्थ नदी या द्वेषवती नदी के नाम से भी किसको जाना जाता है? घग्गर नदी को।
कांतली नदी खंडेला के पहाड़िया, काकानी ये मुख्य रूप से काकनी नदी है जैसलमेर के अंदर, और शाबी नदी सेवर की पहाड़ियाँ जयपुर से उद्गम होता है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में कौन सी नदी उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है? तो घग्गर नदी जो उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है, इसका राइट आंसर तीन नंबर का। घग्गर का दोआब मैदान जो राजस्थान के हनुमानगढ़ व श्रीगंगानगर जिले में पाया जाता है, वह निम्नलिखित में से किन दो नदियों से निक्षेपित है? तो ये घग्गर व सतलज नदी से निक्षेपित है। इसका राइट आंसर हुआ चार नंबर का। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में बाढ़ का प्रकोप मुख्यतः घग्गर नदी की घाटियों में किस किस क्षेत्रों में देखा जाता है? सूरतगढ़ गंगानगर के अंदर मुख्य रूप से देखा जाता है। जी हाँ, सूरतगढ़ गंगानगर के अंदर देखा जाता है। बोरपाल, बोरपाल, मानिकथर और खंडेला। खंडेला के अंदर इसका उफान नहीं होता है। इसके अंदर एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, ये इसके घाटी अफवाह इनकी घग्गर नदी, घग्गर नदी घाटी के अफवाह तंत्र के अंतर्गत आते हैं। इसका आंसर होगा एक, यानी कि इसका आंसर होगा एक नंबर, दो नंबर व तीन नंबर। इसका आंसर होगा दो नंबर का। आज के लिए इतना ही।